सोनक शेत्र में एक बार फिर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला जहां अरावली पाहडी घाटी पर बने कबीर मंदर के पास तेज गती और लापरवाही से चल रहा एक सीमेंट कंटेरर चालक ने बाइक सवार माबेटे को सीधी टकर मार दी टकर इतनी जोरदार थी कि हादेशे में माबेटे की मौके पर दर्दनात मौत हो गई गटना की सूचन मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और शवों को कबसे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए नागरे का स्पताल में भेजा गया वहीं कंटेनर चालक घटना को अंजाम देने के बाद कंटेनर को मौके पर छोड़ कर फरार हो गया फिलाल पुलिस ने कंटेनर को कबस में लेकर चालक की खिलाफ मुकदम दर्ज कर लिया है और चालक की तलाश शुरू करती है तो अभी पुलिस क्या कर रहा भाई कर रही है तो किस कि मोत इसमें हुई है हमारी सासु और साला कितनी कितनी अमर थी इनकी क्या क्या नाम थे लिए लुए इंदी गौरों आप में पुरुआ पहु क्बाइब गउसमेडन के पास एकर्वेटर रॉस्तियू ऑड़ अजेट पहु पहुत कैसल पुच भाई Baptist ृसंड एजय को अजैए को यह ci सोय गोणा को किया अचान सबीन ज्रांग को पता तो पुलिस को दिये बयान में मिर्तक के जीजा चर्णन सिंग ने बताया कि वो अपनी पत्नी सास वसाले के साथ दो अलग-अलग मोटर साइकलों पर सवार होकर फरीदबाद से बाबा मोहनराम के दर्शन के लिए मिलगपुर भिवाडी राजिस्थान जा रहे थे जैसे ही सोहना पहाडी घाटी पर बने कबीर मंदर के पास पहुँचे तभी सामने से आ रहे एक सीमेंट कंटेनर चालक ने मोटर साइकल को सीधी टकर मार दी और टकर लगने से मा बेटे ने मौके पर ही दम तोड़ दिया वेहराल पुलिस पूरे मामले की गहनता से तफ्तीश कर रही है सोहना से सतीज राघव पंजाब केसरी टीवी हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद